हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कच्चे केले की बहुत ही tasty सब्जी। इसे बनाना बहुत आसान है, लेकिन खाकर मज़ा आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो सबसे पहले लेंगे हम कच्चे केले। मैं ले रही हूँ पाँच कच्चे केले, जिसे मैंने पहले पानी से अच्छी तरह से धो लिया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन केलों को हम प्रेशर कुकर में डालेंगे और करीब एक कप पानी डाल के हम दो सीटी आने तक पका लेंगे, ताकि जो केले हैं वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाए। हम बहुत ज़्यादा केलों को नहीं पकाएँगे। तो हमारे केलों को दो सीटी लग चुकी है और ये बाहर आ गए हैं। तो अब हम इन्हें इस तरह चाकू की मदद से छील लेते हैं। ये आसानी से छिल गए हैं। तो सारे केलों को ऐसे ही छील लेंगे हम। केलों को छील लिया है, तो चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो अब हम इन केलों को पीसेस में कट करेंगे। मैं इन्हें करीब एक इंच के पीसेस में काट रही हूँ। आप देख सकते हैं इस तरह से। आप अपने हिसाब से इन केलों का साइज छोटा या बड़ा रख सकते हैं। तो केले कट चुके हैं, बढ़ते हैं आगे। इस पर रखेंगे एक कढ़ाई और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल, कुछ टेबलस्पून। और इस तेल को हम गरम कर लेंगे तब तक जब तक कि इसमें धुआं नहीं आता, ताकि इसका कच्चापन पूरी तरह से निकल जाए। तो हमारे तेल में से धुआं आ रहा है, आप देख सकते हैं। तो अब हम अपने केले के पीसेस को इस तेल में डाल लेंगे एक एक करके। कोशिश कीजिएगा कि आप इस रेसिपी में सरसों का तेल ही इस्तेमाल करें, क्योंकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। हम मीडियम फ्लेम पर अपने केलों को फ्राई कर लेंगे तब तक जब तक कि इस पर हल्का सा कलर नहीं आता। आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं इन्हें। तो आप देख सकते हैं हमारे केलों पे अच्छा सा ब्राउन कलर आ गया है। ये रेडी हैं, तो निकालते हैं इन्हें बाहर एक प्लेट में। केला बाहर निकाल लिया है कढ़ाई के। तो अब इसी तेल में डालेंगे साबुत लहसुन की कलियां छीलकर। मैं डाल रही हूँ चार लहसुन की कलियां, साथ ही डाल रही हूँ दो हरी मिर्च बीच में से चीरा लगाकर। आपको अगर तीखी सब्जी पसंद है तो आप इसमें हरी मिर्च की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। तो अब हम डाल रहे हैं दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है, और इसे हम एक मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। करीब एक मिनट हो चुका है, प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हो चुका है। अब हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर स्लाइसेस में कट करके और इसे कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स। अब हम डाल रहे हैं इसमें थोड़ा सा नमक। नमक डालने से हमारे इस मसाले का स्वाद भी बढ़ेगा और साथ ही हमारे टमाटर बहुत जल्दी से सॉफ्ट भी हो जाएंगे। तो चलिए इन्हें पका लेते हैं तब तक जब तक कि हमारे जो टमाटर हैं वो सॉफ्ट नहीं हो जाते।
तो आप देख सकते हैं हमारे टमाटर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हम गैस को करेंगे ऑफ और इस मिक्स को निकालेंगे एक दूसरे बाउल में और इसे करेंगे ठंडा। तो आप देख सकते हैं हमारा प्याज टमाटर का मिक्स इस बाउल में निकाल लिया है हमने और ये ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसे मिक्सी में डालेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे एकदम फाइन। अगर आपको लगता है कि ये अच्छी तरह से ग्राइंड नहीं हो रहा तो आप तीन से चार टेबलस्पून पानी इसमें डाल सकते हैं ताकि ये जो पेस्ट है वो एकदम फाइन बने, पर बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा। तो आप देख सकते हैं हमारा प्याज टमाटर वाला मिक्स पिस कर बिल्कुल रेडी है। इसे पीसने के लिए मैंने करीब दो से तीन टेबलस्पून पानी डाला है। अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप भी डाल सकते हैं। तो चलिए हमारा ये पेस्ट बिल्कुल रेडी है, चलते हैं गैस की तरफ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये मेरे पास तेल है जिसमें मैंने पहले से ही प्याज और टमाटर को भुना था। तो प्याज टमाटर भूनने के बाद इसमें काफ़ी तेल बच गया है क्योंकि प्याज टमाटर तेल को एब्जॉर्ब नहीं करता है। तो इसी तेल में हम आगे की सब्जी को पकाएंगे। अगर आपकी कढ़ाई में थोड़ा सा कम तेल है तो आप सरसों के तेल को पकाकर इस स्टेज पे ऐड कर सकते हैं। मेरी कढ़ाई में सफिशिएंट तेल है तो मैं इसी तेल में अब आगे की सब्जी को बनाऊंगी। तो प्याज और टमाटर के फ्लेवर से भरपूर हमारा तेल गर्म हो चुका है। डालेंगे दो से तीन चुटकी हींग। मैं बहुत स्ट्रॉन्ग हींग यूज़ कर रही हूँ इसलिए दो से तीन चुटकी डाल रही हूँ। अगर आप नॉर्मल हींग यूज़ कर रहे हैं तो आप चौथाई चम्मच हींग डाल सकते हैं क्योंकि हींग डाइजेशन में भी हेल्प करती है केले के और साथ ही में टेस्ट भी बहुत अच्छा करती है। अब हम डाल रहे हैं एक छोटा चम्मच मेथी का दाना और साथ ही में जाएगा आधा छोटा चम्मच जीरा और इसे थोड़ा सा पकाएंगे। तो करीब पंद्रह बीस सेकंड हो चुके हैं। अब डाल रहे हैं प्याज और टमाटर वाला पेस्ट और इस पेस्ट को डाल के इस तेल के साथ हम भून लेंगे करीब तीस से चालीस सेकंड के लिए ताकि इसका फ्लेवर और बढ़ सके। तीस चालीस सेकंड हो चुके हैं। तो अब हम डाल रहे हैं नमक स्वाद अनुसार और साथ ही डालेंगे हम चौथाई चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर डाल रहे हैं और डाल रहे हैं आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च और इसे हम भून लेंगे तब तक जब तक कि हमारे मसाले तेल नहीं छोड़ते। अगर आपको तीखा पसंद है तो लाल मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं और आप देख सकते हैं इसकी ऊपर वाली सरफेस पे ऑयल आ गया है। मसाला रेडी है। तो अब हम डालेंगे इसमें हमारे केले जो हमने पहले से ही फ्राई करके रखे हैं। तो अब बारी है डालने की पानी। मैं डाल रही हूँ करीब दो कप पानी इस सब्जी में और इसे कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स। क्योंकि मैं आज बना रही हूँ एक मीडियम थिक ग्रेवी, इसलिए मैं दो कप पानी इसमें ऐड कर रही हूँ। अगर आपको सब्ज़ी गाढ़ी या पतली पसंद है तो आप इस सब्ज़ी में अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग पानी की क्वांटिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे ढकेंगे और इसे हम पकाएंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर करीब दस से पंद्रह मिनट तक, ताकि हमारे जो केले हैं वो सारे फ्लेवर्स को एब्जॉर्ब कर लें, थोड़े से और फ्लेवरफुल हो जाएं और थोड़े से और सॉफ्ट हो जाएं। तो चेक करते हैं दस से पंद्रह मिनट बाद।
दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं, चलिए चेक कर लेते हैं हमारी सब्ज़ी को। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है देखने में। तो चलिए एक बार इसे चलाकर मिक्स कर लेते हैं। ये अच्छी मीडियम थिक ग्रेवी प्रिपेयर हुई है। तो केला भी चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं ये एकदम सॉफ्ट है, यानी कि सब्ज़ी रेडी है। तो सब्ज़ी हमारी अच्छी तरह से पक चुकी है। वैसे आप इसमें अपने हिसाब से पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे इतना थिक रखेंगे, यानी कि मीडियम थिक रखेंगे, तो आप नोटिस करेंगे कि आपकी सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो आप फिनिश करने के लिए इसमें डाल रहे हैं हरा धनिया और अब ये सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है सर्विंग के लिए। तो चलिए करते हैं सर्व। तो ये थी हमारी आज की केले की सब्ज़ी। उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिर मिलेंगे। Good bye.